नवसकार दोस्तों मेरा नाम है रोहत इस वीडियों में आपके साथ human digestive system में कौन कौन से organ involved रहते हैं उसके बारे में discuss करेंगे पिछली वीडियो में जैसा कि मैंने discuss किया था आपके साथ की main जो हैं हमारे digestive system में कौन कौन से organ रहते हैं तो वो है है बक्कल कैवटी और सो फैगस फूड़ पाइप स्टोमेक समाल इंटेस्टाइन लार्ज इंटेस्टाइन और एनस इंवाल्व रहते हैं हमारे बक्कल कैवटी में हमारा टीथ आते हैं टीथ और टंग आते हैं टीथ की बारे में मैंने अल्रड़ी के दिसकश कर लिया हुआ है अब आपने नहीं देखा तो वो वीडियो देख लेजिए इस वीडियो में हम लोग आगे के पार्ट को डिसकश करेंगे बक्कल कैवटी में पहला पाष जो है टीथ वो डिसकास हो गया था अब जो दूसरा पार्थ टंग उसको डिसकस करेंगे तीद के बारे में ये डिसकसन हो चुका है और लेडी अब हम यहां पर डिसकस करेंगे ये एक्टिविटी और टंग के बारे में ये इस एक्टिविटी में बताया गया है कि कैसे हम लोग पता करेंगे कि हमारे मूँ में वो स्टार्च है जो शूगर में बदल गई और कैसे पता लगेगा कि हमारे मूँ में सलाइवा प्रेजन्ट रहती है और कैसे सलाइवा जो ब्रेकडाउन होके शूगर में स्टार्च सलाइवा ब्रेकडाउन करती है, स्टार्च को शूगर में, बलस है स्टार्च रहता है, उसको शूगर में कैसे ब्रेक होता है, तो इन्होंने क्या किया है, टेस्ट परफ judgments कीया है कि एक में, दो ट्यूब ली गही है, एक ट्यूब में राइस डाल दिया गया है एक चममच, औ और एक ट्यूब में डाल दिया गया है कि 3-4 minute के चबाकर जो खाना डाल दिया गया है दूसरी ट्यूब में तो आईडूइन का solution जानेंगे तो डालेंगे इसमें दोनों ट्यूब में तो इसका रंग चेंज हो जाएगा यही इसमें discuss किया गया है यह activity परफॉर्म करने के बाद आपको बता लगा कि जो है वो saliva जो है breakdown करती है starch को sugar में यही इसमें परफॉर्म किया गया है और पता लगे कि हमारे यहां हमारे जो slavery gland से saliva secret होती है इसी की बारे में discuss हुआ है अब यहां पर हम लोग discuss करेंगे कि tooth decay हमारा कैसे होता है जैसे कि यह figure जैसा कि हम लोगों को पता है कि हमारे मूँ में छोटे छोटे बैक्टीरिया पहले ही present रहते हैं जब हम लोग खाना खाते हैं तो happening growth चालू कर देते हैं और बैक्टीरिया जब growth उन खानों को उस खाने चालू करते हैं तो वो जैसे इस पहले figure में वह साथ ही जो है हमारे दान्त के साथ भी reaction करने लगते हैं जो बैक्टीरिया है इस तरह वो पहले figure में जैसे दिखाया गया है कि वो जैसे माल लीजिए पहले figure में यहाँ पर छोटा सा है यहाँ पर यहाँ पर अगर यह थोड़ा सा खाना फास जाएगा तो यहाँ पर बैक्टीरिया हमला कर देंगे तो यह खाना को खाने को भी खाएंगे उससे अपनी growth करेंगे और दान्त को भी थोड़ा decay कर देंगे और second figure में देखिए जो हमारी layer है वो थोड़ी सी नश्ट हो गई है जो enamel layer रहती है वो सबसे कठोर रहती है वो नश्ट हो गई है वैक्टीरिय के जैसे और figure C में जो है वो दिखाया गया है कि enamel की पूरी layer खतम हो गई है और figure D में है जो दिखाया गया है कि हमारा दान्त पूरी तरह cavity उसमें लग गई सड़ चुका है जिसको करते हैं दातों में कीड़ा लग गया है तो इसी की बारे में डिसक्रशन हुआ है अब हम देखते हैं कि ये मुख्यता किस रूप किस करण से डिके होता है पहले तो सुबा और शाम को आपको ब्रश करना चाहिए इससे हमारी कापटी नहीं होगी और मुख्यता एक कौन-कौन सी चीजों से होता है यह देखी चोकलेट और स्वीट्स और सॉफ डिंक इन सब से यह मुख्यता होता है और सुबा और शाम को जरूर ब्रश करना चाहिए इसते हमारी कापटी नहीं होगा टूद डिके नहीं होगा यही इसमें पैरा में डिसकेशन किया गया था अब यहाँ पे हम टंग के बारे में डिसकास करते हैं कि टंग का हमारा क्या काम रहता है टंग के बारे में क्या-क्या रहता है टंग हमारा क्या-क्या परफॉर्म करती है पहला तो यह तीन काम करत ये खाय हुए भोजन को अच्छी तरह से सलाइबर साथ मिक्स कर देती है और दूसरा कायम है ये भोजन को निगलने में सहायता करती है और तीसरा टंग का काम रहता है कि इस पर डिफरेंट जो है टेस्ट रीजन रहते हैं टेस्ट रीजन अब कौन कौन से कहां पर रहते हैं ये जान लीजिए ये हमारा रहता है स्वीट के लिए ये हमारा रहता है साल्ट के लिए साल्ट और ये वाला हमारा जो रहता है ये रीजन ये हमारा रहता है सोर यानि कि खट्टे के लिए और ये लास्ट जो है ये हमारा बिटर के लिए यानि कि कड़वेपन के लिए यान यहां पर और उसके बाद जो है साल्ट नमकीन लगेगा उसके बाद सौर उसके बाद जो है लाश्ट में कड़वा लगेगा यही इस फीगर में बताया गया है आशा करता हूं यह तो ही में आगा अब नेक्स पार्ट पे जाते हैं जो है हमारा फूड पाइप और पहला ओर्गन हमारा कम्प्लीट हो गया है जो की बकल कैवटी था माउथ अब हम दूसरा डिसकाश करेंगे फूड पाइप और और उसो फैगस जैसा कि यहां पर फीगर में दिखाई दे रहा है मुँँ में खाना निकलने से हमारे यह पाइप नली में आ जाता है फूड पाइप में और यहां पर यह जैसे फीगर में दिखाया गया है कि खाना हमारा नली से पेट में जा रहा है तो पेट में जाने से हम तीसरा पार्ट डिसकस करते हैं आशा करता हूं यह फूड नली का आपको पता लग गया हो क्या काम रहता है कि यह नली से हम हमारा आकर जो है नेस्ट पार्ट वो है हमारा पेट स्टोमेक स्टोमेक का क्या काम रहता है वो हम डिसकस करते हैं स्टोमेक का क्या काम रहता है कि इनर साइड पे स्टोमेक के म्यूकस रहता है जो की म्यूकस रहता है जो की हमारे पेट को प्रोटक्ट करता है और जो है फूड जो मान रहता है वो 2.4 रहता है एसडिक में एसट रहता है वो क्या करता है जो मुझ से हमारे साथ बैक्टिरिया आते हैं वो उसको मार देता है और यहां पर digestive juice भी produce होते हैं स्टोमेक में ही वो क्या करते हैं जो protein को है वो तोड़ देते हैं और यहां पर partially जो है हमारा खाना जो है digest हो जाता है आशा करता हूँ यह तीनों आपको समय में आ गया होगा कि यह mucus रहता है जो कि हमारे पेट को prevent करता है protect करता है और acid रहता है जो कि germ बैक्टिरिया मारता है जो मुझ से आते हैं हमारे और तीसरा है digestive juice रहते हैं जो कि protein को simple substance में बदल देता है अब आगे हम लोग discuss करते हैं कि small intestine का क्या function है small intestine जो है wild एक tube रहती है 7.5 मीटर की जो यहां पर small intestine में जो है हमारा सारा खाना absorb हो जाता है या पच जाता है अब यहां पर क्या क्या होता है वो discuss हम लोग करेंगे इसमें क्या क्या रहते हैं इसके जो है इसमें लीवर इसी में रहता है और पैन क्रिया इसी में रहती है अब जो है लीवर में क्या होता है wild juice produce होता है लीवर में जो है wild juice हमारा produce होता है जैसा कि इसमें दिखाए गया है और यहां पर हमारा फैट भी डाइजेस्ट होता है फैट जो है फैटी एसिड में बदल जाता है और गाल बलडर है हमारा जिसमें बाइल जूस हमारा स्टोर होता है उसको गाल बलडर कहते हैं आशा करता हूं यह समय में आ गया होगा कि पेट में क्या कह रहता है और यह जो लिखा है heading जो है main main black color से यह आपको clear होगी bile juice जो है मारा पेट में produce होता है उसके बाद girl bladder जो है bile juice जो है produce हो जाता है उसके बाद store जो है bile juice मदद करता है यह की पेट में ही हमारा produce होता है आगे पैन किरियास रहता है पैन किरियास क्या करता है यह main point है इतको note कर लीजे simple sugar को जो है glucose में बदल देता है और fat को fatty acid या glycerial में बदल देता है protein जो है वो amino acid में बदल जाता है यह question तीनों बहुत important है carbohydrate जो है वो glucose में fat fatty acid में बदल जाता है protein जो है amino acid में बदल जाता है आगे अब इसमें इस speaker में दिखाया गया है कि यह discover हुआ था 1822 में discover हुआ था एक man है जिनका नाम है Alex S Martin इनको गोली लगी थी तो गोली लगी होने के विजए से निकालने के निकालने के चक्कर में जो doctor है उन्होंने इसकी खोज कर डाली थी पेट की तो इसी बारे में यहां पर बताया गया है कि जब इसको ठीक करेंगे तो यहां पर जाहिर सी बात है कि पेट के बारे में जनकारी इनको मिलेगी तो यही 1822 में हमें पेट के बारे में पता लगा था कि हमारा जो है पेट कैसे काम करता है किस तरह मैंने बताया था कि क्या क्या इसमें होता है वो सब इन्होंने 1822 में ही पता लगाया था क्योंकि यहाँ इनके पेट में ही जो यह मैन है मार्टिन इनके पेट में ही गोली लगी थी अब आगे हम डिसकस करेंगे small intestine small intestine का क्या function रहता है small intestine में जो है छोटी आथ में जो है हमारा और भी function रहता है जैसे कि उसमें छोटी छोटी finger की तरह विल्ली रहती है वो विल्ली क्या करती है surface area small intestine का बढ़ाती है और food को पूरा absorb करने में सहायता करती है अब देखिए वहाँ से small intestine में सारा खाना पच गया अब ये हमारे blood और blood vessel और cell में कैसे पहुचता है जिससे हमें energy मिलती है इस पे small intestine में छोटी छोटी finger like structure होती है विल्ली कहते हैं उसको वहाँ पे blood vessel रहती है blood vessel में हमारा जो पचा हुआ खाना है वो calendar अब चला जाता है जो absorb कर लेते हैं उसके बाद blood vessel से हमारा cell में खाना चला जाता है जब cell में जाने के बाद हमारा जो protein है वो repair करता है और carbohydrate हमें energy देता है और fat भी हमारा energy देता है तो आपको आशा करता हूँ यह समय में आ गया होगा कि समाल इंटेस्टाइन का क्या क्या काम रहता है अब हम देखते हैं आगे अब देखिए असेमिलेशन क्या होता है कि इसी को फूड को एब्सॉर्ब करने को ही असेमिलेशन कहते हैं यही इसमें विल्ली और यह अब्सॉर्ब्शन विल्ली यह मैंने आपके साथ discuss कर लिया है अब आगे हम discuss करते हैं large intestine में क्या होता है large intestine जो है 1.5 मिटर की लंबी ये भी length की tube जैसी ये भी रहती है कुछ यहाँ पे कोई पहले तो main point note करिए कि यहाँ पे कोई कुछ भी digestion नहीं होता है इसका main function ये रहता है कि water को इसका main function रहता है to absorb water from undigested food material जो बिना बचा हुआ खाना है उसके water को absorb करने का main काम रहता है उसके बाद जो है ejection होता है ejection में क्या होता है कि हमारा खाना NS के थुरू बाहर निकल जाता है आशा करता हूँ ये आपको समय में आ गया होगा कि large intestine का क्या काम रहता है कि बिना पचे हुए भोजन में से पानी जो है अलग निकालता है और last में NS में इसको ejection कर देता है अब आगे हम देखेंगे कि digestion in grass eating animal कि जो grass घोड़ा जैसे घोड़ा और गाय बक्री ये तब grass eating animal है तो इनके बारे में क्या होता है क्या खासियत इसमें रहती है इनके बारे में हम लोग discussion करेंगे अब यहां पर इनको जो यह घहां खाते हैं इनको हम लोगta woman कहते है अंप रूमिनेंट पर участчики और क्या क्या आती है गाएं भैस हीरन फैलो जिराफ यह सब घास खाने वाले जानवर हैं इनको क्या कहते हैं हम लोग रूमिनेंट कहते हैं जैसा कि इसमें अब यहां पर एक दिया गया है इसके बारे में हम लोग पहले डिसकस कर लेते हैं उसके बाद क्या कहते हैं डाय होरिया या इसको पंवरन सेशन अगर मैं सही संध प्रभा रहा हूं तो आप लोग बताइए क्या है इसको जैसे लीज मोशन लग जाता है उसी को हम लोग क्या कहते हैं तो कैसे ठीक करते हैं इसको देते हैं फिर डॉक्टर ओ औरल solid solution कहते हैं और लग एससे में क्या रहता है और जो इby जो रहती है और हखा सा नमक रहता है पानी में घौल लिए गाता है इसको हम लोग जसको बार-बार रहे है उसकी कर możli्र को दिया जाता है तो यह तो ऑफे कंट्रोल में मैं आया गता है ये होता की वज़ा से भी यह हो जाता है कि अब आगे हम लोग डिसक्स करते हैं रूमिनेंट्स एनिमल की बारे में इन में क्या-क्या होता है अब जैसा कि यह फीगर में दिया गया है अब रूमिनेट इनके चार स्टक्चर रहते हैं यानिकि पेट के इनके चार सेक्षें रहते हैं तो ये कौँ कौँ से सेक्षें रहते हैं 4 चमबर, رومन रेटीकूलम अमासम और अबो मैजम, ये इनके 4 टॉक्चर रहते हैं इनमें ही जो है इनका होता है रूमिनेट, तो ये लोग पहले खाना खा लेते हैं, उसके बाद इनके पेट में चला जाता है, तो उसके बाद आपने देखा होगा कि ये पहले तो खा लेते हैं, खुब सारा उसके बाद बैठ जाते हैं, उसके बाद जब खाना नहीं खाता तो ये मूँ को अपना पगुराते रहते हैं, उसी को हम लोग कह जा सकते हैं कि दो HI app docs ko हमारे लिए पड़ाना कटीन क्योंकि हमारे में जो है यह रू में जो है सैक्षिन नहीं रहता है मैं पूस्चा जाता है कि हम लोग तो हमारे उसका के मारे अंदर जो है रुमन वह फंक्शन नहीं है इसलिए हम लोग घास को नहीं खा सकते हैं अब आगे है हमारा जो है अमीबा का इसमें यह सिंगल सेल स्ट्रक्चर जो है और गिनेदम रहता है जो कि पानी में जिसको पानी में उपर यह पाया जाता है पॉंड में इसी को single structure रहता है अब ये इसका कुछ shape इस परकार बीना shape के रहता है तो इसलिए इसको क्या कहते हैं इसका कोई fix position नहीं रहता है इसको पूड या कहते हैं ये capture ऐसे घूमता रहता है इसका movement रहता है और इसको फूड को पकड़ लेता है जो अपना feed कर लेता है ज को फूड वैक्यूल कहते हैं और डाइजेस्टिव जूज की सहाइता से ये अपना भोजन पचाल लेता है अब आगे हम कीवर्ड जो है अगले वीडियो में डिसकस करेंगे वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद